हेलो बच्चो वेलकम टू विप्रामाइन चानल आज इस सेशन में हम डिसक्स करेंगे एक और मल्टिप्लिकेशन ट्रिक जिससे आप ऐसे टाइप के नम्मस का मल्टिप्लिकेशन इंजस त्री सेकंड में कम्प्लीट कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं सो प्लीज सब्सक्राइब चैनल टो गेट रेगुलर अप्टेक्स सब्सक्राइब अगर आप करेंगे हर एक नम्मस में जो दो नम्मस का मल्टिप्लिकेशन है उनका यूनिट प्लेस डिजिट जो है वो सेम है जैसे यहां पर 229977 और इन यूनिट प्लेस डिजिट सेम होने चाहिए और उनके 10 प्लेस का जो डिजिट है उनका सम 10 आना चाहिए तो ऐसे टाइप के नम्मस का अगर आपको मल्किलिकेशन आता है तो यह त्रिक यूज करके आप इनके आंसर जिस तू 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 सेकंस में काल्कुलेट कर सकते हैं सबसे पहले आपको करना क्या है जो यूनिट प्लेस डिजिट है उनका मल्किलिकेशन करना जैसे 2 इंटू 2 ता इस 4 सबसे पहले आपको सिंगल डिजिट में आंसर आता है तो आपको 2 डिजिट फॉर्म में लिखना है तो विल राइट 0 4 इस प्लेस का जो डिजिट से उनका मल्किलिकेशन करना है 3 इंटू 7 ता इस 21 और यूनिट प्लेस डिजिट जो है जो सेम है वो वन ताइम एड़ करना है 3 x 7 21 plus 2 that is 23 so 2 3 0 4 is the answer okay now 6 sorry 8 x 8 that is 64 यह 2 डिजिट form में आ रहा है and 6 x 4 that is 24 plus 8 that is 32 the answer is 3 2 6 4 now 5 x 5 that is 25 8 x 2 that is 16 plus 5 that is 21 so answer is 2 1 2 5 6 x 6 that is 36 9 x 1 9 plus 6 that is 15 so answer is 1536 now 9 x 9 that is 81 5 x 5 that is 25 plus 9 that is 34 so 3 4 8 1 and जो last example है वो आप यह trick यूज करके answer calculate करिये और मुझे comment section में बताइए so अगर आपको यह video अच्छा लगा so please like this video and please share among your friends thank you so we'll meet in the next session till then take care bye bye झार प्यूड़ छ्यूव और प्यूश और ओ्यूचर बाद रड़ में झाले एले ईकले बते हैं